हेलो फ्रेंड्स, आज का जो पहला इडियम हमें लेना है पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर एक्चुअली मुझे लगता है हो चुका था शायद पिछली बार में। सोलह नंबर से शुरू करता हूं। Bring to book, bring to book का मतलब है to punish, to call to account, यानी कि अगर कोई गलती हुई है उसको सजा देना, उसको सजा के कटघरे में लेके आना। ब्रिंग, ब्रिंग यानी लेके आना, कहीं पे टू पनिश, उसको सजा के कटघरे में लेके आना। The manager was brought to book for his negligence. Negligence का मतलब है नजरअंदाजी, उसने ध्यान नहीं दिया, इस कारण से गलती हो गई। तो अगर ये गलती हो गई है तो उस मैनेजर को पनिशमेंट दिया गया, उसको सजा दी गई। एक चीज जो मुझे लगता है शायद थोड़ा सा गलत हो गया है, यहाँ पे बॉट की जगह पे ब्रॉट टू बुक होना चाहिए था। ब्रॉट टू बुक, ब्रिंग का सेकंड फॉर्म ब्रॉट होता है। तो यहां आपने देखा एक इडियम जिसका मतलब होता है पनिशमेंट देना, bring to book. Hello friends, स्वागत है आपका DigitalTyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों शानदार एक किताब यहाँ पे जिसका नाम है SP Bakshi objective general English. दोस्तों ये objective general english की किताब है, लगातार हम करवाए जा रहे हैं और इडियम्स पे आ चुके हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स वेट कर रहे थे कि सर इडियम पे कितना जल्दी आएंगे। दोस्तों इडियम के साथ साथ हम आपके लिए लेके आते हैं हर दिन आपके लिए एक आज की मिठाई। दोस्तों आज की मिठाई का मतलब है एक ऐसा इंग्लिश का वर्ड जो आप रेगुलर पढ़ते रहें, रिवाइज करते रहें, आप एक लिस्ट बना दें, डेली एक नया वर्ड आपको मिल रहा है, हर वीडियो के साथ एक नया वर्ड मिल रहा है। ये वर्ड बहुत ही कम लोगों ने सुना होगा, कबाल कहते हैं इसे, कबाल। कबाल, कबाल का मतलब क्या है? अ क्लीक। अच्छा ये क्लीक भी तो अपने आप में नया है दोस्तों। क्लीक का मतलब होता है एक ग्रुप, एक ऐसा ग्रुप हो सकता है, एक समूह हो सकता है, एक क्लिक हो सकता है। ऑफन सीक्रेट यानी कि जिसके बारे में बहुत सारे लोगों को मालूम नहीं है, एक ऐसा समूह है जो गुप्त समूह है जिसके बारे में लोग नहीं जानते हैं। That seeks power usually through intrigue, यानी एक ऐसा ग्रुप है जो आ, कुछ ना कुछ गड़बड़ करके, कुछ ना कुछ कॉम्प्लेक्सिटी करके पावर को हासिल करता है, उसे कहते हैं कबाल। एक और मीनिंग है दोस्तों कबाल का, a plot to carry out some harmful और illegal act, specially a political plot. Political plot का मतलब क्या है? पॉलिटिकल प्लॉट का मतलब होता है दोस्तों कोई ना कोई आप राजनीतिक षड्यंत्र रच रहे हैं। आप देख सकते हैं इसके सिनोनिम में कॉन्स्पिरेसी आ रहा है। कॉन्स्पिरेसी को हिंदी में षड्यंत्र ही कहते हैं। तो कुल मिला के एक ऐसा प्लॉट, एक ऐसा षड्यंत्र जिसका कि आप कुछ ना कुछ किसी को हार्म यानी कि नुकसान पहुंचाने वाले हैं। इलीगल एक्ट है जो लीगल नहीं है, वैधानिक नहीं है, कोई गैर कानूनी काम कर रहे हो आप लोग।
ये तो था एज अ नाउन। दोस्तों एज अ वर्ब कबाल क्या होता है वो भी हम समझ लें। कबालिंग करना, क्या मतलब है कबालिंग करने का? एंगेज इन प्लॉटिंग और enter into conspiracy, swear together. भैया बहुत सारे लोगों का एक समूह बना, लोगों ने ऐसा सोचा कि चलो भैया कुछ ना कुछ षड्यंत्र रचें, कुछ ना कुछ गलत करें। हो सकता है तख्ता पलट करने के लिए, हो सकता है पॉलिटिकल प्लॉट है ये, कोई ना कोई षड्यंत्र है, तो षड्यंत्र को कहते हैं कबाल। षड्यंत्र रचना, षड्यंत्र करना, स्वेयर टुगेदर, एक साथ मिलकर, ये एक समूह जो है कोई ना कोई षड्यंत्र रच रहा है, उसको कहा जाता है एज अ वर्ब कबाल। चलिए दोस्तों आ जाते हैं वापस से इडियम पे। इडियम नंबर 17 हम पढ़ रहे हैं बी पे। बी एक अल्फाबेट जिसका idiom number 17, breathe one's last. दोस्तों आपने शायद नोट किया होगा B R E A T H E और B R E A T H, कभी तो वो ई पे लेके आता है, कभी ई को छोड़ देता है। ऐसा क्यों करता है वो दोस्तों? ऐसा वो इसलिए करता है क्योंकि दोनों के मीनिंग अलग हैं, दोनों की स्पेलिंग अलग है, दोनों के यूं कह दीजिए प्रोनाउंसिएशन भी अलग है। इसे ब्रेथ कहा जाता है, इसे ब्रीथ कहा जाता है। वापस बोल रहा हूं, इसे ब्रीथ कहा जाता है, इसे ब्रेथ कहा जाता है। ब्रेथ का मतलब होता है सांस लेना और ब्रीथ का मतलब है सांस। ये सिर्फ और सिर्फ सांस है और ये सांस लेना ये एज अ वर्ब है। तो ब्रेथ वंस लास्ट का मतलब है, हिंदी में अपन कहते हैं आखिरी सांस लेना। आखिरी सांस कब लेगा आदमी? जब वो मर जाएगा। टू डाई, मर जाने को कहते हैं, मृत्यु हो जाने के लिए कहते हैं breathe one's last. Breathe one last का मतलब है कि मर जाना। जैसे कि आप देख सकते हैं, he breathed his last in the prime of his life. Prime का मतलब है टॉप। अपनी जिंदगी पे जब वो टॉप पे था तब उसकी डेथ हुई, उसकी मृत्यु हुई, वह मरा। यहां पे दोस्तों आपको पता होना चाहिए, वैसे शायद एक आध बार मैं वीडियो में बता चुका हूं दोस्तों, डाई एक वर्ब है जिसका मतलब होता है मरना। D E A D dead अलग शब्द है, डेथ अलग शब्द है, दोनों अलग अलग हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स यहीं कंफ्यूज हो जाते हैं दोस्तों। डेड का मतलब होता है मृत, यानी कि मरा हुआ। डेथ का मतलब होता है मृत्यु, यानी कि किसी की मौत हो जाना। दोस्तों ये एक एडजेक्टिव है, ये एक नाउन है, ये ध्यान रखें, ये नाउन है। किसी की मृत्यु हो गई बोले डेथ हो गई। डेड बॉडी, मृत शरीर, मरा हुआ शरीर, तो ये एडजेक्टिव है। और डाई के तीनों शब्द हैं दोस्तों, डाई, डाइड और डाइड, ये तीनों फॉर्म है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों 18 नंबर पे, बैकस्टेयर इन्फ्लुएंस। बैकस्टेयर इन्फ्लुएंस का मतलब क्या है? By unfair means. Unfair means का मतलब है चीटिंग, These days many persons are given good post through backstair influence. Backstairs, पीछे के दरवाजे से, कई बार सुना होगा, ऐसा नहीं कहते पीछे की, पीछे की एंट्री है, पीछे के दरवाजे से एंट्री है। मतलब क्या है दोस्तों, स्टेयर्स का मतलब होता है सीढ़ियां, पीछे भी कुछ सीढ़ियां होती है, आगे से काम हो रहा है, आगे लाइन लगी है, बहुत सारे लोग लगे हुए हैं, और लोग, कुछ लोग कहाँ से पहुंच गए, पीछे की सीढ़ियों से सीधा ऊपर पहुंच गए। तो यहां हम कह रहे हैं by unfair means. Unfair means का मतलब होता है चीटिंग करके, चीटिंग या कोई ना कोई इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस यानी किसी ना किसी जैक लगा के परफॉर्मेंस को, मतलब ये ऐसा सोचिए आप कि कोई ना कोई जैक लगा के गलत जगह, गलत तरीके से आगे पहुंच गया। दीज डेज, आजकल, मेनी पर्सन्स, बहुत सारे लोग, आर गिवन, दी जाती है उन्हें। आपने नोट किया होगा दोस्तों, आर गिवन, आर गिवन एक पैसिव है, उनको दी जाती है क्या दोस्तों, पोस्ट, पोस्ट यानी पद। कैसे? बैकस्टेयर इन्फ्लुएंस है, उनको पद जो है बैकस्टेयर इन्फ्लुएंस से मिल जाता है, ऐसा कहना चाह रहे हैं। चलो दोस्तों आगे बढ़ते हैं 19 नंबर पे, birds eye view. Birds eye view, अरे भैया बर्ड कहाँ होती है? बर्ड होती है आसमान में। आसमान से जब वो देखती है तो एक कंसाइज व्यू देखती है, एक ब्रीफ व्यू देखती है, पूरी के पूरी कंप्लीट एक साथ व्यू देख लेती है। We had a bird eye view, हमने बर्ड्स आई व्यू लिया, कैसे? Of the whole fair. Whole fair, whole यानी कंप्लीट, फेयर दोस्तों, फेयर के बहुत सारे मीनिंग हम बता दें, जैसे फॉर एग्जांपल एक तो फेयर कॉपी होती है, एक रफ कॉपी होती है, यानी एक उलझी हुई कॉपी होती है, एक सुलझी हुई कॉपी होती है। एक फेयर का मतलब होता है आपका जब रंग सुहावना होता है, एक तो होता है सांवला टाइप का, एक होता है थोड़ा गोरा टाइप का, तो उसका कॉम्प्लेक्शन फेयर है, फेयर यानी गोरा है। और तीसरा फेयर होता है दोस्तों, फेयर मीन्स अनफेयर मीन्स, अभी हमने देखा यहाँ पे आप देख सकते हैं fair means unfair means. Fair means का मतलब क्या है? सही कार्य। अनफेयर का मतलब है चीटिंग हो गई, मतलब फेयर रूल्स, फेयर जस्टिस। और एक फेयर होता है दोस्तों आपका मेला, तो हम यहाँ मेले की बात कर रहे हैं कि भैया पूरे मेले की जो व्यू है ना, बर्ड्स आई व्यू, जब आप ऊपर से देखेंगे, कहाँ से? टॉप से देखेंगे, तो कहाँ से देखी? From the giant wheel. Top of the giant wheel का मतलब क्या है? आपने देखा होगा मेले में जाते हैं, बड़े बड़े झूले होते हैं और एक बहुत बड़ा व्हील होता है, पहिया होता है जिसमें बैठते हैं और ऊपर जब आप टॉप पे जाते हैं तो पूरा के पूरा मेला जो है वो एक साथ देख लेते हैं, इसे कहते हैं बर्ड्स आई व्यू।
आगे देखते हैं दोस्तों, 20 नंबर पे है bolt from the blue. Bolt from the blue का मतलब है सडन और अनएक्सपेक्टेड शॉक, यानी कोई अचानक से एकदम शॉक लगे। ब्लू का मतलब क्या, आउट ऑफ द ब्लू, एकदम से अजीब से कहीं से भी आ जाना, अचानक से सडन एकदम से शॉक लग जाने को कहते हैं ये। The news of her husband's death, उसके हस्बैंड की जो डेथ है, इन द एयर क्रैश, जब ये एयर क्रैश हुआ, केम टू हर, उसके पास पहुंची, as a bolt from the blue, उसके पति के मृत्यु की जो एयर क्रैश की खबर थी वो उसके लिए एकदम से झटका था, शॉक था, बोल्ट फ्रॉम द ब्लू था। तो दोस्तों ऐसे याद करें आप, bolt from the blue, bolt यानी झटका, बोल्ट यानी थंडर, जब एकदम झटका लगता है तब उसे कहते हैं bolt from the blue. 21 number देखिए दोस्तों, burn one's boat. Burns one boat का मतलब क्या है दोस्तों? फॉर एग्जाम्पल आपने क्या किया, एक आइलैंड यानी कि द्वीप पर गए, बहुत सारे लोग नाव में बैठे द्वीप तक पहुंचे, द्वीप तक पहुंचे आप लोग, और वहां के बाद आपने वहां क्या किया, जरूरत पड़ी आपको, सर्दी लगी, आपने अपनी नाव ही जला दी। अब नाव जला दी तो बताओ जरा वापस कैसे जाओगे? To take an irrevocable step, irrevocable लिख देना स्पेलिंग दोस्तों, irrevocable, I R R E V O C A B L E, irrevocable, जो रिवर्स नहीं हो सकता, जिससे पीछे नहीं हट सकते, जिससे वापस नहीं आ सकते, उसे कहते हैं इररेवोकेबल स्टेप। यहां पे देखिए पॉइंट ऑफ नो रिटर्न, भैया कोई अब वहां से पीछे नहीं आ सकते, इररेवोकेबल स्टेप ले चुके हो आप। We had burnt our boats, हमने अपनी ही नाव जला दी थी, अब वापस नहीं उससे मुड़ सकते। By declaring that we were not going to sign CTBT, हम सीटीबीटी पे साइन नहीं करेंगे, जैसा ही हमने ऐसा कहा अब हम वापस पीछे नहीं मुड़ सकते, ऐसा ये कहना चाह रहा है। दोस्तों यहाँ आपने देखा कि कुछ इडियम्स जो आपके sp bakshi की objective general english में दे रखे हैं वही हमने करवाए, लगातार हम करवाते जा रहे हैं। आप इसी तरीके से हमारे साथ जुड़ते रहें दोस्तों, आपका ही प्यारा चैनल है ये DigitalTyari। Thank you.
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.